नमस्कार, मैं hijam Rajen स्वागत करता हूं आपको democracy news में। O R O P यानी कि वन रैंक वन पेंशन बहुत ही एक इमोशनल मुद्दा है एक्स डिफेंस पर्सनल के लिए। जम के राजनीति हो रहे। हमारा देश के वीर सैनिक आप हमारे रक्षक हो, आप देश के लिए अपनी जान तक देने को हमेशा तैयार रहते हो, आप गर्व हो हमारा। आज सुबह दस पैंतालीस मेरे लाइव प्रेस वार्ता आप जरूर देखें। ये राहुल गांधी का ट्वीट है। मैं एक चीज बताता हूं, यू पी ए लेड गवर्नमेंट यानी कि कांग्रेस की गवर्नमेंट दस साल रहे हैं। पी चिदम्बरम और difence minister A के एंथोनी ने O R O P को लागू करने में सक्षम रहा नहीं है। आज राहुल गांधी जम के बोल रहे हैं, मैं O R O P जरूर लागू कराऊंगा। जनरल शब्बीर और राहुल गांधी का आपने पहले joint press conference Congress headquarter में आपने देखे। O R O P को क्लेम करने वाला कई संगठन, एक्स सर्विसमैन संगठन O R O P demand करने वाला भी सामने आ चुका है। For example major general Satbir के lead Indian ex serviceman league और एक voice voice of ex serviceman society, इस तरीके के कई एक्स सर्विसमैन का जो ऑर्गेनाइजेशन है सामने आ चुका है। jantar mantar में हर कोई अपने अपने प्रदर्शन करते हैं, पर मेजर जनरल शब्बीर का jantar mantar में पिछले पाँच साल से jantar mantar में लगातार प्रदर्शन जारी थे। Voice of pensioner करके एक, एक ब्लॉग है, उसमें मिस्टर ए आर नायडू यानी कि ये भी वेटरन्स है। Not only that counter affidavit filed in apex court by U S that O R O P is under consideration, comma, at no time M O D denied but singing the same song under review slash consideration. Colonel Ashok एक ये भी वेटरन हैं, ये लिखते हैं अपनी ट्वीट में, military pension professionally are not part of defence budget in most of the democracies like India. Let young military veterans be absorbed in the civil government jobs, which is a norm worldwide. Why do we maintain huge civilian component in M O D which are more than double the cost of an average soldier? ये क्वेश्चन मार्क उन्होंने दिया है। फिर ये कर्नल अशोक फिर अगेन ये इनकी एक और ट्वीट है, issue is not O R O P but giving military soldiers a compensation compensation package which is based on the sound H R M fundamentals as per best practices. You cannot have situation where the civilian government peon draws two to three times more salary and pensions from the soldier. In bracket में है लाइफ टाइम अर्निंग, यानी कि O R O P में कुछ न कुछ अंदर छुपा हुआ है, नहीं तो एक या कुछ संगठन ऐसे इसमें डिमांड नहीं करते। इसमें अब मुद्दा आता है M S P, military service पे। जो मिलिट्री सर्विस पे मैं सीधे तौर से समझाता हूँ, मिलिट्री सर्विस पे यू पी ए गवर्नमेंट के समय पर इनको इम्प्लीमेंट किया गया था हार्डशिप अलाउंस के तौर पर। जो सोल्जर सियाचिन ग्लेशियर या काउंटर इंसर्जेंसी या जो बॉर्डर एरिया में या हार्ड एरिया में बंदूक के साथ जो अपनी ड्यूटी एक्सरसाइज जो प्रैक्टिस करते हैं, उनके लिए मिलिट्री सर्विस पे को गवर्नमेंट ने इसको सैंक्शन किया था, यानी कि बजट में यानी पे कमीशन में रखा था। अनफॉर्चुनेटली ये मैं मैं नहीं कहता, ये सारे सोल्जर एक्स सर्विसमैन ये कहते कि जो एक्चुअल जो बेनिफिशरीज है उनको ये नहीं मिला। Officers those who command in uh, from the you know uh, in the air condition or war room, in the uh, you know designing room, they are getting the highest military service pay. And the second, the military nursing service जो M N S यानी जो हॉस्पिटल में उनकी सर्विस होता है, एयर कंडीशन के अंदर बैठ करके उनकी सर्विस होता है, उनको मीडियम मिलिट्री सर्विस पे दिया गया। जो वास्तव में जो जिसको एंटाइटल है जो मिलिट्री सर्विस पे का, उनको सबसे लोएस्ट मिलिट्री सर्विस पे उनको डिजाइन करके दिया गया। इसलिए जो मिलिट्री में जो आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के जो जो सबसे लोएस्ट रैंक के एक संगठन सामने आया हुआ है, इनकी मांग है कि एम एस पी OROP के जगह पर एम एस पी पर हम जोर दिया जाए। मुद्दा OROP और एम एस पी प्लस दो हज़ार चौदह की मोदी की जो अपनी अनाउंसमेंट, अपनी जो कमिटमेंट जो था, फुलफिल ना होना, दो हज़ार उन्नीस आते आते ये मुद्दा और कुछ दूसरे तरफ डाइवर्ट हो गया। एक सर्विसमैनों का ये कहना है कि अगर मोदी जी ने दो हज़ार चौदह में जनरल v k singh के साथ सांठगांठ जो मिल करके ये वादा नहीं किया होता तो हम इसमें बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होता। बात विश्वास तोड़ने का होता है। मोदी ने एक सर्विसमैन जो हरियाणा जो है देश की सबसे ज़्यादा जो फौज पैदा करते हैं, यानी कि जो है फौज में अपनी सर्विसेज देते हैं, सबसे ज़्यादा हरियाणा में है। Rewari के रैली में उन्होंने ग्रांड अनाउंसमेंट था कि मैं full form of O R O P I will be implemented after the forming of the N D A government. Yes, of course, the N D A government has formed and still going on, and the five years going to be completed, and the new uh, general election is coming in the two or three months. दो हज़ार उन्नीस की चुनाव में भी ऐसे कुछ ऐसे जुमला दिखाएंगे, ये एक सर्विसमैनों के आशंका है, फिर अपने वोट एक सर्विसमैन की बतौरने का। खैर, जनरल शब्बीर jantar mantar में अपनी धरना जारी है। अपने उसने कुछ स्पेशल धरना लगाए थे, वो खत्म हो गए और jantar mantar में अपनी रेगुलर जो हंगर स्ट्राइक रैली जारी है। एक जो सिर्फ जो नीचे के लोअर रैंक की जो होते हैं, जो जूनियर कमीशन ऑफिसर से लेकर के सिपाही, सिपाही से लेकर के जूनियर कमीशन, जो उनके जो एक संगठन है voice of ex serviceman society, कल प्रेस क्लब में अपनी कुछ दो हज़ार उन्नीस की रणनीति बनाने जा रहे हैं। प्रेस क्लब में वो बताने जा रहे हैं कि हम OROP और एमएसपी में क्या करने वाले हैं। खैर, मुद्दा दो हज़ार उन्नीस के हर आदमी को पसंद है, हर आ, एक्स सर्विसमैन को भी राजनीति का स्वाद अच्छा लगने लगा। कुछ जनरल जो बड़े टीवी चैनलों में खूब आते थे, कुछ लोगों को गवर्नर की पद मिल गए, कुछ लोग जो नहीं मिला वो बौखलाए गए हैं। जो सोल्जर अठारह साल से लेकर के चालीस साल तक की अपनी सेवाएं दी, जब अपने बच्चे पढ़ने के लायक होते, जब खर्चा जब बढ़ने लगता तो फौज उनको डिस्चार्ज सर्टिफिकेट यानी कि पेंशन दे देते हैं या कुछ लमसम अमाउंट दे करके उनको घर की तरफ विदाई कर देते हैं। उनको जरूरत है असली O R O P. ये भारत सरकार को सोचना है, हमारा काम आप तक समाचार पहुंचाना। Thank you, धन्यवाद। आप देखते रहिए democracy news. कल जरूर हम लाइव दिखाएंगे प्रेस क्लब से वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन का press meet, press conference press club of India में। हम democracy news अपनी चैनल उसको लाइव दिखाने की कोशिश करेंगे। Thank you, धन्यवाद। फिर कल मिलेंगे O R O P का एक और नया मुद्दा पर।